ONLY UPSC पे मैं अमृत शुक्ला आपका स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे, आप पढ़ाई भी कर रहे होंगे। कल की क्लास में आपने पढ़ा था सजीवों के बारे में, तो मैंने आपको कहा था कि हम उसका कुछ क्वेश्चन ले लेंगे क्योंकि वो चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया था। तो उससे आज हम कुछ सवाल ले रहे हैं, महत्वपूर्ण सवाल, करीब 25 से 30 सवाल हम ले रहे हैं, उसको हल करेंगे और वो बहुत ही महत्वपूर्ण 25 सवाल हैं जो आपकी परीक्षाओं में डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो आइए हम शुरू कर लेते हैं, सवाल देख लेते हैं। उससे पहले एक जानकारी मैं आपको दे दूं कि Website जो हमारी है www.onlyupsc.in, वहां पर बहुत सारे कंटेंट हमने उपलब्ध करवा दिए हैं और पूरे के पूरे क्लास की प्लेलिस्ट वहां पर बनी है, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं करना है, आपको Website विजिट करना है, वहां पर सारी चीज़ें आपको इकट्ठे मिल जाएंगी। आइए शुरू करते हैं। प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। ये जैसा कि मैंने कहा था कि अगली क्लास में मैं आपको क्वेश्चन कुछ करवाऊंगा, तो मैं क्वेश्चन लेकर के आपके लिए आया हूं, जैसा कि आप ये देख रहे हैं। आज हम इन सवालों को सॉल्व करेंगे, जो हमने पढ़ा है सारे सवाल उन्हीं से हैं, ठीक है, कोई बाहर से नहीं है। अगर कुछ एक सवाल अगर आपको बाहर से लगेगा तो वो निश्चित तौर पर हम आगे क्लास में कवर कर लेंगे, ठीक है। अधिकतर सवाल आपके पढ़े हुए ही हैं। अगर आपने हमारी क्लास नहीं पढ़ी है तो हमारी प्लेलिस्ट में जाइए Environment वाले में और सारी क्लास पढ़ लीजिए, उसके बाद में सारे सवाल आपसे सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। चलिए पहला सवाल लेते हैं। पौधे में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कब होती है? पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब होती है आपको बताना है। बहुत ही सवाल है, इसमें कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन ये है केवल दिन में, केवल रात में, 24 घंटे, केवल दोपहर तक, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है, केवल दिन में होता है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन सा जीव केवल काला और सफ़ेद रंग ही देख पाता है? ठीक है, तो जो जीव रात में देखते हैं वो काला एवं सफ़ेद देखते हैं, तो इसमें कोई बहुत कंफ्यूजन वाली चीज़ नहीं है। तो जो रैकून है और उल्लू, ये दोनों जो है रात में देख लेते हैं, अतः इसमें दोनों सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, कुछ जीवों का अवलोकन करने पर यह पाया गया कि वह अपने समूह के जीवों को उनके गंध से पहचान लेते हैं। उनमें रेशम का कीड़ा भी है। रेशम का कीड़ा निम्न में से किसको उनकी गंध से पहचान लेता है? तो अगर आपने हमारी क्लास पढ़ी तो आपको पक्का याद होगा, ये बात हमने आपको बताई भी थी। तो इसमें ऑप्शन क्या सही होगा? सी सही होगा, मादा, अपनी मादा को वो पहचान लेता है, ठीक है। तो इसमें मादा ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चौथा सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन सा स्तनधारी है? बहुत ईजी है ये, मैंने चिल्ला चिल्ला करके आपको आखिरी में बताया था। ये जो है ये बी सी, ये सब चमगादड़, सील और व्हेल, सील और व्हेल दोनों मछलियां हैं, चमगादड़ पंछी, ये सब क्या है? स्तनधारी हैं। आगे देखते हैं, चलिए पांचवा सवाल देखते हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग अलग चीज़ों को देख लेते हैं क्योंकि उनके सिर के दोनों तरफ आंख होती है, ठीक है। निम्न में से किस पक्षी की आंख सिर के दोनों तरफ नहीं होती है? जैसा कि आपको मैंने पढ़ाते वक्त बताया था कि अधिकतर पंछी दोनों ओर एक साथ देख लेते हैं क्योंकि उनकी आंख जो है वो जो उनकी जो चेहरा होता है उसके एकदम बगल में होते हैं, कनपट्टी जिसको बोलते हैं हिंदी में, और वहाँ पर होते हैं, तो दोनों तरफ वो देख लेते हैं। लेकिन ये पूछ क्या रहा है कि निम्न में से कौन सा है जो नहीं देख पाता है दोनों तरफ, ठीक है। इसका ऑप्शन इधर है, यहाँ ये रहा ऑप्शन। तो इसमें ऑप्शन ये है आपका मोर, बी है आपका उल्लू, सी है कौवा और डी है चील। ये आपको बताना है। अगर आपने इन चारों को देखा है निश्चित तौर पर आप इसका उत्तर दे ले जाएंगे, लेकिन अगर नहीं देखा है और पढ़ा है तो भी आप उत्तर दे ले जाएंगे, और अगर दोनों नहीं किया है तो उत्तर नहीं दे पाएंगे, ठीक है। इसका उत्तर सही है बी, ऑप्शन बी उल्लू सही है, क्योंकि उल्लू की आंखें जो हैं वो एकदम इंसानों के जैसे होती है, यानी कि उनके मुंह में होती हैं एकदम, तो इसीलिए वो दो तरफ नहीं देख सकते हैं। बाकी जितने पंछी इनकी एक आंख एक कनपटी पे होती है, दूसरी आंख दूसरी कनपटी पे होती है, तो दोनों तरफ ही देख आराम से देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें उल्लू वाला ऑप्शन सही है। छठवां सवाल देखते हैं, निम्न में से किस प्रक्रिया द्वारा सभी जीवों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भोजन प्राप्त होता है? बहुत ही इजी सवाल, इसमें क्या है, मैं आपको बताता रहता हूं कि सभी के लिए जो भोजन है वो कहीं ना कहीं किस पर निर्भर है? पेड़ पर, क्योंकि पेड़ को या तो डायरेक्टली जीव खा लेते हैं जंतु लोग, या इनडायरेक्टली खा लेते हैं। इनडायरेक्टली मतलब कि जैसे अगर बकरी खाते हैं तो बकरी पाती खाती है, ठीक है, या किसी जानवर का अगर मीट खाते हैं तो वो पाती खाती है। तो इस प्रकार कहीं ना कहीं सभी का भोजन किस पर निर्भर है? पेड़ों पर। और पेड़ ऊर्जा कहाँ से प्राप्त करता है अपना भोजन बनाने के लिए? सूर्य से। और उस प्रक्रिया को बोलते क्या है? प्रकाश संश्लेषण। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। बहुत ही इजी सवाल था। आगे देखते हैं, केचुआ किसके द्वारा श्वसन करता है? केचुआ किसके द्वारा श्वसन करता है? बहुत इजी, इसमें कुछ है ही नहीं, बहुत इजी सवाल है, मतलब कह सकते हैं कि 6 7 8 लेवल का सवाल है, ठीक है। तो ऐसे सवाल आते हैं परीक्षा में, ऐसा नहीं कि नहीं आते। ये सवाल शायद 2017 में आया भी था पीसीएस में, 2017 पीसीएस में सवाल आया भी था शायद। तो ऐसे सवाल आते हैं, इसमें कोई खास बात नहीं, लेकिन अगर आपने एक बार पढ़ रखा है तो हो जाते हैं, नहीं तो ये कन्फ्यूजन में चले जाते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका जो है ऑप्शन ये सही है, केचुआ किससे सांस लेता है? त्वचा से सांस लेता है। आठवां सवाल देखते हैं, सभी जीवों, पेड़ पौधों और जंतुओं में कौन सी समान प्रक्रियाएं पाई जाती हैं? अच्छा सवाल है, इंटरेस्टिंग सवाल है, और दिमाग लगाएंगे तो आसानी से हल हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं, सभी जीव, पेड़ पौधे और जंतु में कौन सी ऐसी क्रिया है जो कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं, ये श्वसन एवं अंकुरण। देखिए श्वसन तो सभी जीव में होता है, लेकिन अंकुरण सभी जीव में नहीं होता है, ठीक है, केवल पादपों में होता है। तो ऑप्शन ये गलत। दूसरा ऑप्शन क्या है, वृद्धि एवं प्रकाश संश्लेषण। देखिए वृद्धि सभी जीवों में होती है, लेकिन प्रकाश संश्लेषण केवल पौधों में होता है, जंतुओं में नहीं होता है। ऑप्शन सी प्रजनन एवं श्वसन। प्रजनन और श्वसन दोनों में होता है, चाहे पादप हो या जंतु हो। तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। और ऑप्शन डी आप देख लीजिए कि प्रजनन तो होता है सभी जीवों में, लेकिन अंकुरण नहीं होता, तो ये भी गलत है, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही है। ऐसे ही आपको कॉमन सेंस लगा करके बड़े बड़े सवाल गिरा देना होते हैं। बस क्या होता है कि उसके लिए आपको पर्याप्त कंटेंट आपने पढ़ा हो, ठीक है। आगे देखते हैं, पंछियों की आंखें, पंछियों की जो आंखें हैं वो कैसी होती है उसके बारे में सवाल है। ऑप्शन ये है मोटी होती हैं, पंखों से ढकी होती हैं, चारों तरफ घूम सकती हैं, स्थिर रहती हैं। ये आपको बताना है। बहुत ही इजी सवाल है। जो पंछी के आंख की जो जिसको वो बोलते हैं पुतली जिसको बोलते हैं, जिससे घूम करके देखा जाता है, ठीक है, वो नहीं घूम पाती, वो स्थिर होती है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है हिंज संधि आपकी कहाँ पाई जाती है। ये मैंने आपको बताया था कि जितनी भी संधियां उनका स्क्रीनशॉट लीजिए, उनको रट लीजिए, उनसे डायरेक्ट सवाल आते हैं, ठीक है। तो ये कोहनी और घुटने में पाई जाती है। हिंज संधि कहाँ पाई जाती है? कोहनी एवं घुटने में पाई जाती है। तो अगर किसी ने क्लास मिस किया है, वो सीधे ये क्वेश्चन वाला सेशन देख रहा है, तो मैं आपको सबसे पहले ये बोलूँगा कि पहले आप जाकर के क्लास पढ़ लीजिए, तभी आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। सांपों के विषय में निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन की पहचान कीजिए, ठीक है। इसमें जो कथन सही नहीं उसकी पहचान करनी है, ठीक है। तो पहला कथन क्या है कि सांपों के कान नहीं होते हैं, ठीक है, यह पहला कथन है। दूसरा कथन है सांप जमीन पर हुए कंपन को महसूस करते हैं, ये दूसरा है। तीसरा, पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं फिर इस पर चर्चा करेंगे हम। सांपों के 4 खोखले दांत होते हैं। चौथा स्टेटमेंट है भारत में 6 प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं। सांप किसानों के मित्र होते हैं। इसमें असत्य कथन जो है वो आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें आपको ये बताना है कि असत्य कथन कौन से हैं, ठीक है।
तो सांपों के कान नहीं होते हैं, ये जो स्टेटमेंट है उस तो ये गलत है, ठीक है। ये ऐसा नहीं, कान होते हैं उनके, ठीक है। दूसरा है कि सांप जमीन पर हुए कंपन को महसूस करता है, ये बात भी सही है। सांप के 4 खोखले दांत होते हैं, ये बात गलत है, ठीक है, ये बात गलत है। भारत में 6 प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं, इस जो है और ज़्यादा प्रकार के पाए जाते हैं, तो ये भी ऑप्शन आपका गलत है, ठीक है। और सांप किसान के मित्र होते हैं, ये बात सही है, तो ऑप्शन इसमें बी आपका सही हो जाएगा। 3 और 4 इसमें गलत है, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा जानवर रात्रिचर है? कौन सा जानवर रात्रिचर है? ये सवाल जो है कक्षा 5 के जीके में भी पूछा जाता था, बहुत ही ईजी, इसमें कुछ है नहीं, तो इसका ऑप्शन सही है स्लाथ। स्लाथ जो है रात्रिचर है, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सी विशेषता समोद्भिद पौधों में पाई जाती है? ठीक है, समोद्भिद पौधों में पाई जाती है, ये सवाल आपसे पूछा है। इसका विकल्प क्या क्या है देख लेते हैं। इनकी पत्तियों पर मोमी परत पाई जाती है। दूसरा है कि इनके पत्ते बड़े, चौड़े, पतले एवं भिन्न आकार के होते हैं, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन बी सही है। इनकी पत्तियां छोटी होती हैं, ये बात गलत है, ये भी गलत है, तो इसमें ऑप्शन बी आपका सही है, ठीक है। चौथा सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, ये आपको बताना है। बरगद में स्तंभ जड़ पाई जाती है। बरगद में स्तंभ जड़, देखिए ये जो क्वेश्चन अभी हम ले रहे हैं, ये इसमें से थोड़ा सा अभी आपको पढ़ना है, इसमें से पूरा आपने अभी नहीं पढ़ा है, कुछ चीज़ें इसमें आपको पढ़नी है, अभी आगे क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन हम कुछ 10-12 क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद में भी जो है चूँकि शुरुआत में जो पहला चैप्टर था उससे हमने जो है सवाल कम लिए हैं, क्योंकि वहाँ पर जो महत्वपूर्ण सवाल थे वही लिए, बहुत ही सवाल लेने का कोई मतलब नहीं होता है। तो यहाँ पर कुछ सवाल और कर लेते हैं, उसके बाद में इसमें जो सवाल आपको ऐसा कठिन लग रहा है उसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अभी इसको आपको पढ़ना है, ठीक है। चौथा सवाल देखते हैं क्या है। बरगद में स्तंभ जड़ पाई जाती है, केला एक, यहाँ पर ये जो सवाल है ये एकदम पूरा बॉटनी का है, इसको अभी आपको आगे पढ़ना है, तो इसको मैं अभी यहाँ पर छोड़ दे रहा हूँ आपके लिए, इसको आगे हम करेंगे तो फिर वहाँ से फिर सवाल हम उठा लेंगे, ठीक है। पांचवा सवाल देख लेते हैं, फूल में पराग कहाँ पाया जाता है? ये तो इजी सवाल है, इसको कर लेते हैं, ठीक है। फूल में पराग कहाँ पाया जाता है? तो पुंकेसर में पाया जाता है। कहाँ पर? पुंकेसर में पाया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं, बगुला और भैंस के बीच कौन सा संबंध है? बगुला एवं भैंस के बीच कौन सा संबंध है? तो ये पहले आपको दिमाग लगाना कि बगुला और भैंस में कोई संबंध होता है क्या। तो पहली बात तो ये कि बगुला गोरा होता है, भैंस बहुत काला होता है, ठीक है, तो वो तो हो नहीं सकता है। ऑप्शन पे जाने से पहले आप सोचिए कि क्या दोनों में कोई समानता हो सकती है कि नहीं हो सकती, इस बात को पहले आप। तो अगला सवाल देख लेते हैं, इसमें क्या है, अगला क्या, इसी पर हम चर्चा कर रहे थे कि बगुला और भैंस में संबंध क्या होता है। तो ठीक है, देखो बगुला क्या है कि जो भैंस के साथ साथ जो है भैंस के शरीर पर बहुत सारे कीड़े पाए जाते हैं, ठीक है, जिसको किलना बोलते हैं, किलनी बोलते हैं, ठीक है, या और भी कई कीड़े पाए जाते हैं। इन कीड़ों को खाते हैं कौन? बगुले खाते हैं, ठीक है, बगुले उन कीड़ों को खाते हैं। तो बात इतनी सी है कि जो भैंस है वो बगुले के लिए एक भोजन उपलब्ध करवाती है, तो ये इनके सहजीवी हैं, सहजीविता वाला संबंध इनका है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ये क्या दोबारा से वही लगा दिया है, सातवां सवाल इधर है। निम्न में से कौन सा एक झाड़ी का उदाहरण है? झाड़ी का एक उदाहरण कौन सा है आपको बताना है, एकदम कॉमन सेंस लगाएंगे तो बता देंगे, ठीक है। तुलसी का पौधा एकदम सीधा होता है, उसमें कोई झाड़ी वाड़ी नहीं होती, ठीक है, तो ये तो गलत हो गया। गेहूं भी जिन्होंने देखा होगा एकदम सीधा होता है, झाड़ी इसमें नहीं होती। झाड़ी का मतलब कि जहाँ पर छोटे छोटे कांटे होते हैं, थोड़ा फैलाव ज़्यादा होता है, ठीक है। तो अमरूद भी सीधा होता है, यानी कि नींबू सही होगा, तो यानी कि ऑप्शन इसमें सी सही है, ठीक है। आठवां सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन सा जानवर शीत निद्रा करता है? शीत निद्रा करता है, ये आपको बताना है, बहुत ही ईजी सवाल है, इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो शीत निद्रा करने का मतलब क्या है? बिच्छू है, भालू है, मेढक है, ये सब शीत निद्रा करते हैं, अतः इसमें जो है ऑप्शन डी सही है। एक चीज़ और है, अगर आपको कोई सवाल आपके सामने आता है, वहाँ पर आपको ये कोई कंफ्यूजन होता है कि इसका मतलब क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, और वहाँ पर अगर आपको इनमें से सभी मिल जाए तो ज़्यादातर टाइम पे वो सही होता है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि हमेशा सही होगा, लेकिन अधिकतर टाइम पे वो सही होता है। तो आप उन विकल्पों को जब ना जानते हो तो वहाँ उस पर आप जा सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, जीवन की आधारभूत इकाई है। बहुत इजी सवाल, फिर से वही सवाल घूम के आ गया कि जीवन की आधारभूत इकाई है क्या है? जल निश्चित तौर पर है, वायु भी है, प्रकाश संश्लेषण भी है, लेकिन आप ये बताइए कि इन सब के साथ साथ ये सारी चीज़ें क्या हैं? वही सब बाह्य चीज़ें हैं, ये बिल्कुल ये आधारभूत इकाई हैं, लेकिन आपको कंफर्टेबली बताना है कि ये सब किसके लिए हैं? उन कोशिकाओं के लिए हैं जिनको जीवित रखने से आप जीवित रहेंगे, आपका जीवन रहेगा, ठीक है। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण कोशिका होगा, तो ऑप्शन सी सही है इसमें, ठीक है। 10वां सवाल देख लेते हैं, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि यह अपने शरीर को ठंडा रखने के लिए पानी में खेलता है, ठीक है। ऑप्शन कथन ये कह रहा है यह अपने शरीर को ठंडा रखने के लिए पानी में खेलता है।
इसके समूह में 10 से 12 जानवर होते हैं। ठीक है, आप स्टेटमेंट को दिमाग में बैठा के रखेंगे। तीसरा स्टेटमेंट है, इनके बच्चे 14 से 15 साल बाद अपने समूह को छोड़ देते हैं। आखिरी स्टेटमेंट है, यह 2 से 4 घंटे सोता है। ठीक है, तो ये आपको बताना कि है कौन, हाथी है, भैंस है, स्लाथ है या बाघ है। आप दिमाग लगाइए कि क्या किसी ऐसे जानवर को आपने देखा है? निश्चित तौर पर देखा होगा, अगर सामने से नहीं देखा है तो टीवी में देखा होगा, ठीक है, वीडियोज में देखा होगा। तो ये कौन सा है? ऑप्शन ये सही है। ये सारे लक्षण किसके हैं? हाथियों के हैं। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन सा अंग खून को साफ करता है? बहुत इजी सवाल है, इसमें मतलब कुछ है ही नहीं, थोड़ा सा बायोलॉजी घुसा हुआ है, लेकिन ये सारे सवाल पर्यावरण के जो है सेक्शन से भी पूछे जाते हैं। ठीक है, बहुत इजी सवाल है, इसमें कुछ नहीं है। ठीक है, तो खून को साफ कौन करता है ये आपको बताना है। ठीक है, कई लोग इसमें जल्दबाजी से क्या करेंगे, हृदय लगा देंगे। हृदय का काम पंपिंग करना होता है, साफ करना नहीं होता है। खून से गंदगी को निकाल करके साफ करने का काम किसका होता है? गुर्दा का होता है। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन बी सही हो जाएगा। 12वां सवाल, निम्न में से किस वृक्ष की छाल दवा के रूप में प्रयोग होती है? ये आपको बताना है कि निम्न में से किस वृक्ष की छाल दवा के रूप में प्रयोग की जाती है। ठीक है, तो जब मैं पर्यावरण की आपको पहली क्लास पढ़ा रहा था तो वहाँ पर अमृता बिश्नोई के बारे में बताया था, जिन्होंने अपनी प्राणों की आहुति दी थी एक पेड़ की प्रजाति को बचाने के लिए। वो पेड़ की प्रजाति थी खेजड़ी, और यही यहाँ पर सही भी है। ठीक है, यही यहाँ पर सही भी है, ऑप्शन सी सही है। 13वां सवाल देखते हैं, निम्न में से किसका रक्त लाल नहीं होता? ये आपको बताना किसका रक्त लाल नहीं होता है। अगर आपने कभी भी गुस्से से उसको मारा है तो वो पक्का पता होगा, हमने बहुत बार मारा है। ठीक है, ऑप्शन देखिए और फट से आप कमेंट कीजिए, बहुत इजी सवाल है, इसमें कुछ है नहीं। ठीक है, ये केकड़ा और काकरोच दोनों के, तो केकड़ा तो मैंने नहीं मारा लेकिन काकरोच मारा है। केकड़ा का भी खून जो है लाल नहीं होता, लेकिन काकरोच मारा है, तो इस जो है इसमें ऑप्शन सी से केकड़ा का भी खून जो है लाल नहीं होता है, लेकिन काकरोच हमने कई मारे हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन का पाचन कहाँ होता है? ये आपको बताना है। ये थोड़ा बायोलॉजी से सवाल है लेकिन आपके काम का है, बाहर का नहीं है। ठीक है, ये आपको बताना है कि कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन का पाचन कहाँ होता है। देखो, अमाशय में प्रोटीन का पाचन होता है। ठीक है, बाकी मुख्य में क्या है कि प्रोटीन का पाचन नहीं होता है और यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट का पाचन जो है शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो क्षुद्रांत है इसमें सारे सबका पाचन होता है। ठीक है, क्षुद्रांत में सबका पाचन होता है, तो इसमें ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। फिर 15वां सवाल है, पौधों के जड़ का कार्य क्या है? पौधों के जड़ का कार्य क्या है ये आपको बताना है। पहला लिखा हुआ है कि पौधों को सहारा देना है, बात सही है।
दूसरा है भोजन का भंडारण करना, ये भी बात सही है। तीसरा जल एवं खनिज का अवशोषण करना, ये भी बात सही है। अतः जो है ये सारी बातें सही हैं। तो पौधों की जड़ का काम क्या है? ये पौधों को सहारा देना, भोजन का भंडारण करना, जल एवं खनिज का अवशोषण करना। तो ये 25 सवाल हमने कर लिए इसमें जो है इस चैप्टर से इससे ज़्यादा कोई सवाल नहीं बन रहे थे महत्वपूर्ण, इसलिए मैंने बस 25 सवाल लिए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो आपका जो है लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। बाकी अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद।